Hello everyone, welcome back to the channel. आज के इस वीडियो में हम करने वाले हैं स्टार्ट क्लास सेवेंथ का चैप्टर टू। इसकी exercise2.1 आज हम स्टार्ट करेंगे और इसका क्वेश्चन नंबर वन एंड टू हम इसमें करने वाले हैं। इससे पहले हम बेसिक फ्रैक्शन के बारे में पढ़ चुके हैं, जिसका मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक ऐड कर दूंगी, आप वहां से देख सकते हैं। इस वीडियो में हम क्वेश्चन नंबर वन एंड टू करेंगे, जिसमें fractions को पिक्चर्स से मैच करना है और समझना है कौन सा फ्रैक्शन किस पिक्चर को रिप्रेजेंट करता है। तो एंड तक वीडियो ज़रूर देखिएगा एंड अगर आपको पसंद आए तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Fractions and decimals, class seventh, exercise 2.1, question number one. Which of the drawings A to D, A to D show? यहाँ पर ए से लेके डी तक कुछ ड्राइंग्स दी हुई हैं। हमें बताना है ये गिवन fractions में से कौन सा किसको शो कर रहा है, कौन सा किसे रिप्रेजेंट करना कर रहा है। इसका मतलब ये हुआ। तो फर्स्ट, सबसे फर्स्ट वाला फ्रैक्शन हमारा ये कहता है two multiply by one by five. So इस वन बाय फाइव फ्रैक्शन का मतलब क्या है, किसी भी पांच में से एक शेडेड होगा, मतलब पांच पार्ट्स होंगे उसमें से एक शेडेड होगा और ऐसे दो ड्राइंग्स होंगे। सो मल्टीप्लाई बाय टू का मतलब है ऐसे दो ड्राइंग्स हैं। तो अब हमें सबसे पहले ऐसा फ्रैक्शन ढूंढना है जिसमें पांच पार्ट में से एक शेड हो रहा है और वो दो ड्राइंग्स हैं। तो इसमें से ऐसी कौन सी ड्राइंग है जिसमें पांच पार्ट हो रखे हैं, सबसे पहले वो देखना होगा। इसमें तीन पार्ट है तो ये तो नहीं हो सकता, इसमें दो पार्ट है ये भी नहीं हो सकता, इसमें चार पार्ट है ये भी नहीं हो सकता, वन टू थ्री फोर फाइव, इसमें पांच पार्ट है जिसमें से एक शेडेड है, इसमें पांच पार्ट है जिसमें से एक शेडेड है। और यही हमारा फर्स्ट पार्ट भी कहता है, पांच में से एक शेडेड होना चाहिए और ऐसी दो ड्राइंग्स होनी चाहिए। तो ये डी जो है वो हमारा फर्स्ट पार्ट को रिप्रेजेंट करता है, तो इसका आंसर है फर्स्ट। सेकेंड पार्ट हमारा ये कहता है two multiply by one by two. So one by two का मतलब ये है दो में से एक शेडेड होना और ऐसी दो ड्राइंग्स होना। मल्टीप्लाई बाय टू का मतलब है ऐसी दो ड्राइंग्स होना। सो, दो पार्ट्स किस में है, इसमें तीन पार्ट है तो ये नहीं हो सकता, दो पार्ट इसमें है और दो में से एक शेडेड है, ये दो पार्ट है और एक शेडेड है। वन बाय टू यानी कि दो में से एक पार्ट शेडेड और ऐसी दो ड्राइंग्स होना, जो कि ये रही दो ड्राइंग्स। तो इसका मतलब ये हमारा आंसर जो है ये सेकेंड पार्ट का है। थर्ड पार्ट हमारा ये कहता है Three multiply by two by three. तीन पार्ट्स हैं, तीन में से दो शेडेड हैं और ऐसी तीन ड्राइंग्स हैं। सो, तीन पार्ट किसमें है? One two three, one two three, one two three, तीन पार्ट्स इसमें हैं और ये तीन ड्राइंग्स हैं जैसा कि बताया गया है। और सब ड्राइंग में तीन में से दो शेडेड है, तीन में से दो शेडेड, तीन में से दो शेडेड, तीन में से दो शेडेड। तो ये ए जो है वो हमारा थर्ड से मैच करता है, तो इसका आंसर जो है वो थर्ड पार्ट है। नेक्स्ट हमारा पार्ट है three multiply by one by four, यानी कि चार में से एक शेडेड होगा और ऐसी तीन ड्राइंग्स होंगी। सो तीन ड्राइंग्स हैं ये और सब में वन टू थ्री फोर में से एक शेडेड है, फोर में से एक शेडेड है, फोर में से एक शेडेड है। तो इसका मतलब हमारा जो ये है इसका आंसर है fourth part. Question number two, ये भी सिमिलर है फर्स्ट क्वेश्चन के। Some pictures A to C are given below, tell which of them show. हमें बताना है A to C, A B C जो पिक्चर्स यहाँ पे गिवन है वो किस पार्ट से मैच करती हैं। तो यहाँ पर हमें इक्वल के साथ दिया हुआ है, तो हमारे पास जो पिक्चर्स हैं वो भी इक्वल में गिवन है। तो इसमें क्या होगा, हमारा जो ये लेफ्ट हैंड साइड वाला है वो भी पिक्चर से मैच करेगा और जो राइट हैंड साइड वाला है वो भी पिक्चर से मैच करेगा। तो सबसे पहला पार्ट करते हैं, three multiply by one by five. तो सबसे पहले लेफ्ट हैंड साइड देखते हैं। लेफ्ट हैंड साइड का मतलब ये है, यहाँ पे पाँच पार्ट्स हैं, पाँच पार्ट में से एक शेडेड है और ऐसी तीन पिक्चर्स हैं। तो ऐसा कौन सा दिख रहा है यहाँ पे जिसमें पाँच पार्ट्स है? इसमें तो पाँच नहीं है, इसमें भी पाँच नहीं है, इसमें पाँच है। वन टू थ्री फोर फाइव, ये पाँच पार्ट है जिसमें से एक शेडेड है, करेक्ट। ये पाँच पार्ट है जिसमें से एक शेडेड है, ये पाँच पार्ट है जिसमें से एक शेडेड है। तो ऐसी तीन पिक्चर्स थी, तो हमारा लेफ्ट हैंड साइड तो इससे मैच कर रहा है। राइट हैंड साइड भी एक बार ही देख लेते हैं। राइट हैंड साइड का मतलब यहाँ पे ये कहता है पाँच पार्ट है, पाँच में से तीन शेडेड होने चाहिए। तो पाँच पार्ट है, पाँच में से तीन शेडेड है, तो इसका मतलब ये हमारा फर्स्ट पार्ट से मैच करता है, तो इसका आंसर फर्स्ट पार्ट है। नेक्स्ट हमारा सेकंड पार्ट ये कहता है left hand side two multiply by one by three. So तीन पार्ट है, तीन में से कोई भी एक शेडेड होगा। तो सबसे पहले तो हम ऐसा सर्च करेंगे जिसमें तीन पार्ट हो रखे हैं और एक शेडेड है और दो पिक्चर्स होनी चाहिए लेफ्ट हैंड साइड पे। सो तीन पार्ट तो इसमें है। अब यहाँ पर मैं बनाना शेड करना भूल गई हूँ, तो इसमें शेडेड था यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे और यहाँ पे।
तो तीन पार्ट है, तीन में से एक शेडेड है और ऐसी दो पिक्चर्स हैं। सिर्फ लेफ्ट हैंड साइड में देख रहे हैं हम, दो पिक्चर्स हैं। तो ये लेफ्ट हैंड साइड तो मैच कर रही है। अब राइट हैंड साइड की अगर हम बात करें, तीन पार्ट है, दो शेडेड है, तो तीन पार्ट है और दो शेडेड है, तो राइट हैंड साइड भी मैच कर रही है। तो ये हमारा मैच कर रहा है सेकंड से, इसका आंसर सेकंड है। थर्ड पार्ट हमारा ये कहता है three multiply by three by four, ये है हमारी लेफ्ट हैंड साइड, यानी कि चार पार्ट्स हो रखे हैं, चार में से तीन शेडेड होंगे। So one two three four, one two three four, one two three four, चार पार्ट्स हैं और तीन पिक्चर्स हैं, वन टू थ्री, और सब में चार में से one two three, one two three, one two three shaded है। तो इसका मतलब लेफ्ट हैंड साइड तो हमारा मैच कर गया इससे। अब राइट हैंड साइड हमारा ये क्या कहता है, राइट हैंड साइड हमारा ये कहता है दो कंप्लीट है and one by four fraction है। तो ये जो mixed fraction है ना, वो ये शो करता है यहाँ वाला जो नंबर है ये पूरा है, कंप्लीट है, यानी कि ये पूरा पूरे में से शेडेड होगा। सो दो पिक्चर्स ऐसी हैं जो पूरी पूरी शेडेड हैं, तो ये तो ठीक है। और जो एक है उसमें क्या है, one by four, one by four का मतलब उस पिक्चर में चार पार्ट्स हैं और चार में से एक शेडेड है। So one two three four parts हैं और एक शेडेड है, तो ये राइट हैंड साइड भी मैच हो रहा है। तो इसका आंसर है थर्ड वाला। अब इससे पहले वाली वीडियो में हम मल्टीप्लिकेशंस जो है वो कर चुके हैं फ्रैक्शन का, जिसमें होल नंबर से मल्टीप्लिका मल्टीप्लाई कैसे किया जाता है फ्रैक्शन को, वो मैं ऑलरेडी सिखा चुकी हूँ, उसका लिंक मैं यहाँ डालूंगी डिस्क्रिप्शन में। बट सिर्फ एक शॉर्ट में मैं यहाँ ये बता देती हूँ, जब भी फ्रैक्शन के साथ होल नंबर को मल्टीप्लाई किया जाता है ना, तो होल नंबर ऊपर वाले के साथ मल्टीप्लाई हो जाता है। तो ये थ्री मल्टीप्लाई बाय वन हो जाएगा, ये हो गया three by five. Same way में यहाँ पे हुआ two by three, same way में यहाँ पर भी हुआ थ्री थ्री ज़ा नाइन, नाइन बाय फोर, और उसके बाद उसको चेंज किया गया mixed fraction में। सो mixed fraction में कैसे चेंज करते हैं वो भी मैं लास्ट वीडियो में बता चुकी हूँ, वो आप डिस्क्रिप्शन से देख सकते हैं।